हेलो बच्चों, और कैसे हो आप? हम पढ़ रहे हैं अध्याय दो, अम्ल क्षार एवं लवण, और आज पढ़ेंगे हम जलीय विलयन में अम्ल क्षारों की स्थिति। तो अम्ल क्षारों के जो जलीय विलयन में जलीय विलयन बनते हैं, उनके क्या परिणाम होते हैं, उसका आपकी किताब में एक एक्सपेरिमेंट प्रयोग दिया हुआ है कि किस प्रकार से एक टेस्ट परख नली में हम एक हाइड्रो सोडियम क्लोराइड लेते हैं, सोडियम क्लोराइड का जलीय विलयन लेते हैं और उसमें सांद्र H H H two S O four का कुछ बूंदें डालते हैं परख नली के किनारे की साइड साइड से, और फिर उस अभिक्रिया को ऑब्जर्व करते हैं कि जो अभिक्रिया होती है परख नली में उसमें से कौन सी गैस निकलती है और उस गैस का क्या गुण रहता है। तो उसमें हम जो परख नली में, परख नली के मुंह पर ऊपर की तरफ एक नीला लिटमस पेपर लेते हैं और उस पर देखते हैं कि जो गैस निकलती है वह अभिक्रिया में से वो नीले लिटमस को लाल कर देती है। इसका मतलब उसमें से एक अम्लीय गैस निकल रही है। ठीक है, ये आपका एक प्रयोग है जो आपकी किताब में दिया हुआ है। तो उस प्रयोग के माध्यम से ये तय होता है कि जो अम्ल होते हैं वो जलीय विलयन में H plus ion देते हैं। और हमने इसी बात को पढ़ा था कि जो अम्ल हैं, अम्लों की विशेषताएं पढ़ी थी कि वो नीले लिटमस को लाल करते हैं और जलीय विलयन में H plus ion देते हैं और स्वाद में खट्टे होते हैं। तो अम्लीय पदार्थों के H plus ion देने का गुण है वो केवल जल में ही प्रदर्शित होता है, अन्य किसी माध्यम में ये प्रदर्शित नहीं हो सकता कि अम्लीय पदार्थ हैं वो H plus ion देंगे। तो जल की उपस्थिति में HCl में हाइड्रोजन आयन उत्पन्न होता है। मतलब जब जल उपस्थित होता है, किसी भी अम्ल में जब जल डालते हैं तो उसमें हाइड्रोजन आयन निकलता है और उससे अम्ल की उपस्थिति का पता चलता है कि इस विलयन में अम्ल है। क्योंकि H plus ion अकेला नहीं रह सकता, इसलिए उसको H three O plus करके रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि इस अभिक्रिया में किया गया है। HCl है, इस अभिक्रिया में किया गया है H three O plus hydronium ion के हिसाब तरह। ठीक है, ये जो एक H plus है उसको H three O plus कर दिया है। हाइड्रोजन आयन स्वतंत्र रूप से नहीं रह सकते, इसीलिए ये जल के अणुओं के साथ मिलकर रह सकते हैं। हाइड्रोजन आयन सदैव H plus ion है, हाइड्रोनियम आयन से दर्शाया जाता है। देखो यही मैंने बोला है, वो लाइन सीधी लिखी हुई है, ठीक है, इस तरीके से दर्शाया जाता है। अभी ये हमने अम्लों का देखा है कि अम्ल जल में किस प्रकार से अभिक्रिया करते हैं। अब हम देखें क्षारों की, तो जो क्षार होते हैं उनको भी जब हम जल में घोलते हैं, क्षार कास्टिक सोडा होता है, N A O H, N A O H को हम कास्टिक सोडा कहते हैं, ये के ओ एच होता है, एम जी ओ एच का होल ट्वाइस होता है। ये जो हमारे क्षार होते हैं इनको जब हम जल में घोलते हैं तो क्या रहता है कि क्या होता है कि हम जो हमारा क्षार है वो दो भागों में बंटता है, एक उसका पॉजिटिव भाग और एक उसका नेगेटिव। तो इन क्षारों में जो Na है वो प्लस में हो जाता है और OH माइनस में हो जाता है। ये नकारात्मक, ये नेगेटिव पार्ट है और ये पॉजिटिव पार्ट है, धनात्मक और ऋणात्मक, ठीक है। तो जो OH माइनस है उसमें और Na plus में ये टूट जाता है। जो सोडियम है, हमारे जितने भी बेस हैं, हमारे जितने भी क्षार हैं वो H plus मतलब प्लस और माइनस के फॉर्म में टूटते हैं। तो जो क्षार होते हैं जब हम उनको जल में घोलते हैं तो वो OH माइनस देते हैं, ठीक है। तो क्षारों को जब हमने जल में घोला OH माइनस दिया, अम्लों को जब हमने जल में घोला उन्होंने H plus दिया। तो इससे ये बात निकल के आती है कि किसी भी क्षार को अगर हम जल में घोलेंगे तो वो क्या देंगे, OH माइनस देंगे। हमने एक एग्जाम्पल नहीं लिया है, कई एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। तो क्षारक जल में हाइड्रोक्साइड आयन उत्पन्न करते हैं, जल में घुलनशील क्षारक को ही क्षार कहते हैं। हम क्षार केवल उन्हीं को बोल सकते हैं जो केवल जल में घुल सकते हैं, ठीक है। अगर जो जल में नहीं घुलेंगे उनको हम क्षार नहीं कहेंगे। इस लाइन से ये निकल के आ रहा है कि जो जल में घुलकर OH माइनस आयन देते हैं केवल वही क्षार कहलाते हैं, ठीक है। ये क्षारों का एक गुण है कि वो जल में OH माइनस आयन देते हैं, ठीक है। अब इससे आगे है कि हम दोनों चीज़ों से हमने देखा कि जो अम्ल हैं वो H plus ion देते हैं, क्षार हैं वो OH माइनस आयन देते हैं जलीय विलयन में। जब हम इनकी सेपरेट रिएक्शन करी थी उदासीनीकरण अभिक्रिया में, तो अभिक्रिया ऐसा तो था नहीं कि हमने सूखा कास्टिक सोडा ले लिया और HCl गैस ले ली, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। तो उसके लिए भी हमने उनका एक्वस सॉल्यूशन लिया था, एक्वस मतलब जलीय विलयन लिया था। तो जलीय विलयन में हमने NaOH और HCl लिया था, तो हमारा विलयन बना था NaCl और H2O, ठीक है। यही तो बना था NaCl और H2O। तो जो H2O बनने का कारण था वो यही था, जो जल में, जलीय विलयन में अम्ल का हाइड्रोजन आयन देना और क्षार का OH माइनस आयन का उत्पन्न करना ही उदासीनीकरण अभिक्रिया का, जो जल उदासीनीकरण अभिक्रिया में जल बनता है वो कारण था। तो जो नीचे जो आपने दिया होगा अम्ल क्षार की अभिक्रिया कराई है, फिर उसमें हमने लवण और जल को देखा है, तो यही HCl और NaOH को लेकर चलें तो लवण बन जाता है हमारा और जल का अणु बन जाता है। जल अम्ल का H plus आता है और क्षार का OH माइनस आता है और H2O बन जाता है, ठीक है। तो ये जो हमने एग्जाम्पल देखे हैं, एक्चुअल में हमने शुरू से जब अभिक्रिया पढ़ना शुरू किया है तब से हम अपनी जो उदासीनीकरण अभिक्रिया को देखें तो उसी के इर्द गिर्द सारी चीज़ें घूम रही हैं। तो आपको उदासीनीकरण अभिक्रिया को अच्छे से करना है, वो किस प्रकार से होती हैं, ठीक है।
तो ये भी उसी का है कि उदासीनीकरण अभिक्रिया एक्चुअल में इस वजह से होती है। हम जिसको उदासीनीकरण अभिक्रिया पढ़ रहे थे कि जल में, जलीय विलयन में अम्ल है वो एच प्लस देते हैं, क्षार है वो ओ एच माइनस देते हैं और अभिक्रिया जो मतलब सॉल्यूशन है वो न्यूट्रल उदासीन हो जाता है, कोई किसी भी पदार्थ का उसमें कोई गुण नहीं रहता और मात्र जल का गुण रह जाता है, ठीक है। ये देख रहे हैं। एक इसका आगे एक ये भी है कि जो अम्ल क्षार होते हैं जब इनको जल में घोलते हैं शुरुआत में, तो जब हम अम्लों को जल में डालते हैं तो क्योंकि हमने इनका जलीय मतलब जलीय विलयन बनाया है, जब जलीय विलयन बनाएंगे तो उनको जल में डालेंगे। जल में जब हम अम्ल क्षारों को डालते हैं तो उसमें ये बहुत ज़्यादा मात्रा में अचानक से जल में जब हम अम्ल डालेंगे तो बहुत अधिक मात्रा में जो एच प्लस आयन है वो मुक्त होते हैं, तो जिससे कि जो अभिक्रिया होती है उसमें अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा निकलती है। तो जो अम्ल क्षारों की, ये हमने अम्लों का देखा, क्षारों को जब आप देखते हो कि सफ़ेदी होती है, सफ़ेदी में जब आप पानी डालते हो, सफ़ेदी में पानी डालते हो तो कितनी भयंकर मात्रा में वो हीट देता है और गर्म होने लगता है सफ़ेदी को, अगर आपने घरों में देखा हो तो वो एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। अम्ल क्षारों को जब जल में घोलते हैं तो वो एक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। तो प्रयोगशाला में इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि अम्ल क्षारों को क्षारों को जब घोलें तो बहुत ही बूंद बूंद करके तो विलयन में डालें, जल में डालें और हिलाते हुए डालें, जिससे कि टेस्ट ट्यूब जो परख नली है या बीकर है जिसमें भी बना रहे हैं सॉल्यूशन, वो फटे ना, गर्मी हीट की वजह से वो पात्र फट ना जाए, टूट ना जाए। एक इसका ध्यान रखा जाता है। दूसरा, एक साथ नहीं उड़ेलते किसी भी अम्ल क्षार को, क्योंकि एक साथ डालने से एक ज़्यादा मात्रा में ऊर्जा बाहर निकलेगी, जिससे कि जो भी प्रयोग करता है उसको भी समस्या हो सकती है। तो इन बात इन चीज़ों की सावधानी रखनी होती है। और प्रयोगशाला में ज़्यादातर अधिकतर समय जब तक कि इसेंशियल ना हो तब तक प्रयोगशाला में सांद्र चीज़ों का, सांद्र अम्ल क्षारों का प्रयोग नहीं किया जाता है, सांद्र अम्लों का प्रयोग नहीं किया जाता है। हमेशा तनु अम्लों का प्रयोग किया जाता है। जो हमारे अनुमापन होते हैं उनमें हम तनु अम्ल क्षारों का प्रयोग करते हैं, क्योंकि अगर हम सांद्र का प्रयोग करेंगे तो हमारे किसी भी शरीर के पात्र से, शरीर के अंग से छू छू जाए या कोई दिक्कत हो जाए, वो थोड़े हानिकारक होते हैं शरीर के लिए, इसलिए हम उनको तनु यूज करते हैं। और तनु क्या होते हैं, तनु विलयन क्या होते हैं, तनु विलयन में जल की मात्रा अत्यधिक होती है, जो उनकी मोलरता होती है, जैसे कि सौ ग्राम में, सौ ग्राम हमारा अगर विलयन है, सौ एम एल, सौ एम एल हमारा अगर विलयन है तो उसमें जो हमारे अम्ल या क्षारों की जो मात्रा होगी वो बहुत कम होगी, दस एम एल होगी। अगर सौ एम एल है तो नब्बे एम एल जल होगा, दस एम एल पानी, दस एम एल हमारा अम्ल होगा, या हमारा अस्सी एम एल हमारा जल होगा, तो बीस एम एल हमारा क्षार या अम्ल कुछ भी होगा। इस तरीके से इनका रेशियो रखते हैं जिससे कि जो विलयन है वो तनु रहे। सांद्र विलयन में क्षारों की या अम्लों की मात्रा अधिक हो जाती है और जल की मात्रा कम हो जाती है, इस प्रकार से वो सांद्र हो जाते हैं, ठीक है। ये हमारा तनु और सांद्र का हुआ। और अम्ल क्षारों की उदासीनीकरण अभिक्रिया का ये एग्जाम्पल है, ठीक है। अब वे सभी क्षार जो जल में घुलनशील होते हैं, ये आपके एनसीईआरटी की लाइन है, इसको एक बार देख लेना कि सभी क्षार जल में घुलनशील नहीं होते, सभी क्षार नहीं होते, ये सच्चाई है। लेकिन जैसे कास्टिक सोडा होता है जो घरों में साबुन वगैरह बनाते हुए देखा होगा अभी गाँव में किसी ने, तो वो जो सोडा होता है <clears throat> वो भी क्षार होता है। इनका स्पर्श साबुन की तरह होता, थोड़ा चिकना होता है और स्वाद थोड़ा कड़वा होता है, कड़वा ही होता है क्षारों का स्वाद। और प्रकृति संथारक संक्षारक होते हैं, संक्षारक मतलब कोरोजन वाली होती है चीज़ों में, जैसे कि जो क्षार क्षार होते हैं उनका अगर हम डायरेक्ट वस्तुओं के प्रयोग में लाते हैं तो वो उनको ख़राब कर देते हैं, संक्षारण कर देते हैं। आपने देखा हो कि कभी कभी जो कपड़े होते हैं वो कास्टिक सोडा, ज़्यादा कास्टिक सोडा वाले साबुन से जल्दी फट जाते हैं, तो वो इसी का कारण होता है। इन्हें छूना नहीं, क्षार होते हैं, क्षार हमारे शरीर को टच आने पर उनको हानि पहुंचा सकते हैं, इसलिए उनको डायरेक्ट स्पर्श नहीं करना चाहिए, मतलब डायरेक्ट छूना नहीं चाहिए, ठीक है। ये हमारा अम्ल क्षारों का जो जलीय विलयन है वो होता है। और उसके बाद हम आगे, इससे आगे कि अम्ल है वो कौन सा अम्ल ज़्यादा प्रबल है, कौन सा कम प्रबल है, और क्षार कौन सा अधिक प्रबल क्षार है, कौन सा कम प्रबल क्षार है, तो इसको हम किस स्केल पे मापते हैं, किस तरीके से देखते हैं, उसको पढ़ेंगे। तो किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, मतलब कोई भी विलयन है उसमें कितने हाइड्रोजन आयन लिए गए हैं, इस बात को एक इस एक पैमाने पर तय किया गया है कि ये किस तरीके से हम डिसाइड करेंगे कि ये यहाँ से आगे हमारे अम्ल आएंगे, यहाँ से आगे हमारे क्षार आएंगे। तो जो एक पैमाना, जो एक स्केल लिया गया है उसे पीएच स्केल कहते हैं। जो पीएच पीएच स्केल में मतलब एक्चुअल में हाइड्रोजन आयन का ऋणात्मक लॉगरिथम होता है, उसी को हम पीएच कहते हैं। ये एक स्केल होता है जिसमें कि सात, जीरो से लेकर सात तक अंक होते हैं और सात होता है वो न्यूट्रल होता है, उसका उदासीन अंक होता है। और सात पर जो भी पदार्थ आते हैं वो ना तो अम्लीय होते हैं ना ही क्षारीय होते हैं, उदासीन पदार्थ होते हैं। और सात से ऊपर आते हैं जैसे आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, चौदह तक, वो सभी पदार्थ क्षारीय होते हैं। और सात से नीचे आने वाले छः, पाँच, चार, तीन, दो, एक, किसी किसी की पॉइंट टू होती है, तो वे सभी पदार्थ अम्लीय होते हैं। जितने ज़्यादा सात से नीचे आएगा पदार्थ उतना अधिक अम्लीय होगा, जितना ज़्यादा सात से ऊपर आएगा वो पदार्थ अत्यधिक क्षारीय होगा। ये हमारा जो पीएच स्केल होता है उसका है। अब ये लाइन क्या दी हुई है इनको पढ़ते हैं। किसी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज्ञात करने के लिए एक स्केल विकसित किया गया जिसे पीएच स्केल कहते हैं। यही तो इस विलयन पीएच में पी सूचक है जिसे पोटेंस कहते हैं, जो एक जर्मन शब्द है जिसका अर्थ होता है शक्ति। इस पीएच स्केल से सामान्यतः शून्य।
शून्य से चौदह तक पीएच को ज्ञात कर सकते हैं। साधारण भाषा में पीएच को एक ऐसी संख्या के रूप में देखना चाहिए जो किसी विलयन की अम्लता तथा क्षारीयता को दर्शाता है, ठीक है, अम्लता तथा क्षारीयता को दर्शाता है। हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता जितनी अधिक होगी उसका पीएच उतना ही कम होगा। यही कहा था ना कि हाइड्रोनियम आयन क्या होता है, एच थ्री ओ प्लस, जितना ज़्यादा होगा, जितना ज़्यादा इसका मान होगा पीएच उतनी ही उसकी कम होगी। पीएच जितनी कम होगी पदार्थ उतना ही अम्लीय होगा। इस बात से, इस लाइन से यही निकल के आता है कि जितनी, जितना ज़्यादा हाइड्रोनियम आयन पीएच जितनी कम, मतलब पदार्थ अम्लीय ज़्यादा, ठीक है। तो जैसे इस सेम इसका उल्टा ही क्षारों में होता है कि जिस जितना ज़्यादा ओ एच माइनस आयन उतना ज़्यादा क्षार। तो ये किसी भी उदासीन विलयन के पीएच का मान सात होगा। यदि पीएच स्केल में किसी विलयन का मान सात से कम है तो वह अम्लीय होगा। यदि पीएच का मान सात से चौदह तक बढ़ता है तो वह विलयन ओ एच माइनस की सांद्रता में वृद्धि को दर्शाता है, अर्थात यहाँ क्षार की शक्ति बढ़ रही है। सामान्यतः पीएच सार्वत्रिक सूचना अंतर्भूत पेपर द्वारा ज्ञात किया जाता है, ठीक है। ये दिया गया है उस पेपर से ये जो सात उदासीन होता है, हमारा जल होता है पीने का पानी, वो न्यूट्रल होता है, उदासीन होता है, उसकी पीएच को हम सात ही मान के चलते हैं, ठीक है। और हम एच सी एल होता है, जठर रस होते हैं हमारे जो पेट में जो पाचन के लिए आवश्यक होते हैं वो, और जो कास्टिक सोडे वगैरह होते हैं, कास्टिक सोडा होता, कास्टिक सोडा नहीं सॉरी, कास्टिक सोडा तो क्षारीय होता है। हमारा जो क्या जठर रस वाला बोला है, और मुंह में जो लार होती है वो उसकी पीएच, ये सभी अम्लीय पदार्थ होते हैं। आपने अम एक्वारेजिया का नाम सुना होगा। एक्वारेजिया अम्लीय अम्लराज होता है जिसमें एच एन ओ थ्री और एच सी एल का रेशियो मिला के बनाया जाता है। उसकी पीएच बहुत कम होती है, वो बहुत अत्यधिक अम्लीय पदार्थ होता है। तो इस तरह एच टू एस ओ फोर होता है, वो एक अम्लीय पदार्थ है। इसी प्रकार से जो हमारे घरों में डिटर्जेंट होता है, कपड़े धोने का साबुन होता है, इनकी पीएच ज़्यादा होती है। ये ओ एच माइनस वाले पदार्थ हैं, क्षारीय होते हैं, अतः इनकी पीएच चौदह चौदह के आसपास, तेरह चौदह के आसपास होती है। कास्टिक सोडा है वो अत्यधिक क्षारीय पदार्थ है, तो उसकी तो चौदह ही मान के चलते हैं पीएच। तो ये अत्यधिक क्षारीय पदार्थ हैं। तो इनको इसी पैमाने पर तय किया गया है कि किसकी पीएच कितनी, किसकी एच ज़्यादा है, एच प्लस माइनस आयन देने की क्षमता ज़्यादा है, किसकी कम है, उससे ये डिसाइड करते हैं कि पदार्थ अम्लीय है या क्षारीय। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या है पीएच वाला भी किस प्रकार से पीएच स्केल को लेके चलते हैं और जीरो से चौदह तक हम किस प्रकार से डिवाइड करते हैं। सात को उदासीन रखते हैं, सात से ऊपर जितने भी अंक आते हैं उनको हम क्षारीय पदार्थ रखते हैं, क्षारीय प्रकृति के मानते हैं, और सात से नीचे आने वालों को हम अम्लीय प्रकृति में मानते हैं।
एच प्लस आयन की सांद्रता अधिक होगी तो पीएच का मान कम होगा, पीएच का मान कम होगा तो पदार्थ अधिक अम्लीय होगा। एच प्लस आयन मान की H plus ion H plus ion की सांद्रता कम होगी, पीएच ज़्यादा होगा, पीएच ज़्यादा होगा तो पदार्थ क्षारीय प्रकृति में आएगा, ठीक है। अब यही है, अभी यही है। और इससे आगे हम कल जो हमारा वीडियो आएगा या इससे आगे जो हमारा वीडियो आएगा उसमें हम पीएच के हमारे डेली रूटीन में, दैनिक जीवन में क्या यूज़ है, कहाँ कितना काम आता है, किस किस चीज़ों में पीएच क्या है। जैसे कि जठर रस हमारे होते हैं उनकी पीएच टू पॉइंट फाइव होती है, अत्यधिक अम्लीय होते हैं। और जड़ों में, सॉरी पौधों की जड़ों में के पीएच क्या है, हमारे दांतों की इनेमल है वो पीएच से कितनी प्रभावित होती है अम्लीय पदार्थों से। तो इससे आगे के चैप्टर में हम पीएच का महत्व पढ़ेंगे। और इससे आगे फिर हम लवण हैं, लवण किस प्रकार से उनके दैनिक रासायनिक यूज़ हैं, दैनिक जीवन में कैसे प्रयोग किए जाते हैं, उनको पढ़ेंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।